गाइज आज की इस वीडियो में मैं आपको वोट्सेब के एक फीचर से अबेर कराने वाला हूँ यह वीडियो काफी नीड भूल है क्यूंकि बहुत सारे लोग सैल्फ नोट्स बनाना चाहते हैं या कोई भी नंबर सेव करना चाहते हैं या कोई भी link को save करना चाहते हैं, कोई भी text को भी करके अपने पास save करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें करना क्या होता है, या तो हम किसी blog number पे ये messages करते हैं, या हमें phone में एक extra WhatsApp बनाना पड़ता है, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं WhatsApp के इस खास features के ब काईज, आपको simply अपने phone में कोई भी एक browser खोल लेना है, वहाँ पे search box में, आपको simply search करना है, wa.me.com and अपना mobile number, उसके लिए एक simply बात ये है, कि आपको country code पता होना चाहिए, जो international country code होता है, हमारे इंडिया का 911 है, तो हम 911 करेंगे, उसके बाद में यहाँ पे अपना पूरा mobile number आपको enter कर देना है, जो जिससे भी आप WhatsApp चलाते है, और आगे बढ़ेंगे, तो आपके सामने इस तरह का जो है डिस्प्ले ओपन हो जाएगी, यहाँ पे share करने के लिए tap करें पे simply click करेंगे, आपके phone में जो WhatsApp है, simply उसकी icon आपके सामने soft हो जाएगी, उस पे simply click करना है आपने, अब सिर्फ आप screen पे देख रहे होंगे, यह मेरा ही number है, और मैं अपने ही number पे खुद को ही messages कर सकता हूँ, हाला कि यह possible नहीं है, बट इस तरह से, इस method से यह possible है, आप कोई भी note, अपने कोई भी project या कुछ भी essential जो हो आपके लिए उसे आप यहाँ पे copy paste कर सकते हैं, या आप अपने phone में उसे save कर सकते हैं, हमेशा के लिए, जैसे मैं यहाँ पे कुछ भी लिखता हूँ, like अपने नाम, और यह मैंने enter किया, तो देखो, यह साथ के साथ में blue mark भी हो गया है, यहाँ पे, और मैं यहाँ पे और कुछ लिखके लिखता हूँ, hello, यहाँ पे मैंने hello लिखा, देखो, तुरंक mark हो गया यह, बहुत ही ज्य तो आप लोग भी इसका use कर सकते हैं, बहुत ही important है, और अगर आप कोई भी number यहाँ पे यहाँ बाहर से कुछ copy paste करना चाते हैं, तो जैसे मैं यहाँ पे आ गया हूँ, और मैं यहाँ पे एक new tab खोलता हूँ, मुझी जैसे यहाँ से कुछ भी copy paste करना है, like यह, तो यह मैंने यहाँ से copy किया, ठीक है, copy all, और यह copy, फिर से मैं वहीं जाओँगा अपने WhatsApp पे, यहाँ पर मैं simply paste कर दूँगा, तो आप देख सकते हैं, यह सारा कुछ copy paste हो गया, मुझे तो इसकी जादा जूर्ट पढ़ती है, क्योंकि कि किसलिए पढ़ती है, इसलिए जूर्ट पढ़ जाती है, कुछ essential बाते होती है, जो मझे अपने ही पास वेजनी होती है, इसके लिए आपको क्या करना होता है, कई बार आप ऐसा करते हैं, कि आपको कोई ब्लोक नमबर पे आप यह message वेशते हैं, या फिर खुद के ही phone में दो WhatsApp बनाते हैं, एक से message करते हैं, और अपने दू So guys, आज आपने सीखा कैसे हम WhatsApp में खुद के notes, खुद के links या कुछ भी number हम save कर सकते हैं, खुद के अपने mobile number पे, So, वीडियो काफी needful थी, वीडियो को जादे से जादे लोगों में share करें, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, तो चैनल को अभी subscribe करें, और bell icon को जरूर स प्रेस करें क्योंकि कोई भी notification आप मिस ना कर सके, और मिल दे आनो दर वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, जै हिंद, जै बारत, thanks for watching my videos.